किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे एक बार फिर सर्दियों के अमरूद की। इस सर्दियों के अमरूद पर मैंने आपको पांच वीडियो दिखा चुका हूं, जो मैंने 416.1 से लेकर 416.5 तक बताई है। प्रस्तुत है आज 416.6। किसान साथियों, जो भी मैंने कार्य किए हैं उनमें आप देखिए कि अमरूद की स्थिति मैं दिखाना चाहता हूं। ये देखिए, अब अमरूद बड़े हो चुके हैं। ये देखिए, कुछ अमरूदों में अगर आप देखेंगे तो ये पीलापन है। ये देखिए आप, अगर हम इसे काटते हैं तो ये कच्चा निकलता है ऊपर से। देखिए, ये दो तरह के अमरूद हो सकते हैं। एक में हो सकता है आपका कीड़ा हो, जो सुंडी होती है, अगर आपके यहाँ आपने सही प्रबंधन नहीं किया, लेकिन मेरे यहाँ ये पीला है, इसमें कोई भी कीड़ा नहीं है। किसान साथियों, इसका अर्थ है कि आपका अमरूद पकने के लिए तैयार है और आपके यहाँ पानी की कमी है। आप इसमें पानी दीजिए और ये पानी देते ही अमरूद फूल जाएगा और आप पंद्रह दिन के अंदर अमरूद को तोड़ना शुरू कर सकते हैं। ये हुई पहली बात। किसान साथियों, जो अंतिम स्प्रे मैंने किया था उसके बाद मैंने एक बार इसमें नीम क्योर और सिलपोट, ये दो चीज़ होती है। ये ग्रीन अर्थ हैदराबाद का एक प्रोडक्ट है। आ, मैं नंबर भी बता रहा हूँ, जो इच्छुक हो वो इसको मंगा भी सकते हैं। मैंने उसका स्प्रे कराया था और उसके स्प्रे कराए थे दो पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल पर। ये नीम के तेल पर आधारित प्रोडक्ट है और एक है जो चावल की पॉलिश बनती है, यानी राइस से जो पॉलिश होती है उसका सिलपोट है, और ये दोनों मिलाकर बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं। तीसरा इसमें मिलाया था मैंने ग्रीन वेट, जो कि एक सिलिकॉन बेस्ड स्प्रेडर है, बहुत अच्छा स्प्रेडर है। पंद्रह लीटर की टंकी में पाँच एम एल मिलाते हैं। अगर आप इसको करते हैं तो आपको इसके अच्छे परिणाम मिलेंगे। ये जो स्प्रे नीम क्योर और सिलपोट का बताया है, ये आपको फल मक्खी, जो कोई कीट आएगा, जो पेस्ट आएंगे, उन सब से आपको कंट्रोल करने में बहुत सहायता करता है। एक बार कर कर देखिए। ये कहाँ से मिलते हैं इसका नंबर मैं दे रहा हूँ, आप वहाँ पर बात कर सकते हैं। अगर इच्छुक हैं तो आप मंगा सकते हैं। दूसरा काम क्या है कि इसके बाद में अभी एक सप्ताह पहले मैंने एक इसमें स्प्रे किया था। वो स्प्रे था जीरो बावन चौंतीस, जिंक दो ग्राम प्रति लीटर, जीरो बावन चौंतीस पाँच ग्राम प्रति लीटर, बोरोन एक ग्राम प्रति लीटर, एक ईसाबियन डाला था मैंने जो कि सिजेंटा का आता है, 2.5 एम एल पर लीटर, और उसमें मिला था स्टिकर पंद्रह लीटर में पाँच एम एल।
ये मिलाकर मैंने स्प्रे किया था और आप देखिए मेरे अमरूद कितने स्वस्थ हैं। मुझे इनमें कोई भी कमी नहीं नज़र आ रही है। कहीं पर एक आधा स्पॉट है, जैसे ये आप देखोगे ना धीरे से, ये ये हल्का सा कालापन सा है, ये ये देखिए। ये हो सकता है कि हंड्रेड परसेंट कोई भी चीज़ सही नहीं होती, लेकिन ये अधिकतर अमरूद मेरे स्वस्थ हैं और पूरा पेड़ अमरूद से भरा हुआ है। दस दिन पहले मैंने एक स्प्रे किया था इसमें, जीरो बावन चौंतीस पाँच ग्राम प्रति लीटर, जिंक दो ग्राम प्रति लीटर, बोरोन एक ग्राम प्रति लीटर और ईशाबियान two point five M L पर लीटर। और एक किया था मैंने, इसमें मिलाया था स्टिकर, जो सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर होता है वो मिलाया था। एक स्प्रे और किया था जो सिजेंटा की ग्लो इट आती है, उसका मैंने मिलाया था एक एम एल पर लीटर और इसके साथ मैंने किया था एम्प्लीगो point three M L पर लीटर, ये मिलाया था, जिससे कि अगर कोई भी मेरे पास इसमें अगर आप देखें तो मक्खी या किसी चीज़ का प्रकोप हो तो वो आपको बचाएगा। जो मैंने ये सेकंड स्प्रे किया था जिसमें ग्लोइट है, इसमें प्रोपिकोनाजोल प्लस डाइफेकोनाजोल है, जो आपके ये जो अगर किसी अमरूदों में ये आ गए, इस तरह के निशान आ गए, जो anthracnose है, इसको वहीं पर रोक देगा और इसे स्प्रेड करने से बचाएगा। ये बीमारी जब आपके ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है तब होती है और सनलाइट कम मिलती है। बाकी देखिए इन अमरूदों में नहीं है, किसी में भी, इसमें नहीं है, लेकिन कुछ अमरूदों में है। इसमें आप ये भी देख सकते हैं, ये ये अमरूद बिल्कुल साफ है, ये वाला है, ये देखिए बिल्कुल साफ अमरूद है। अगर आप अपने बाग की बहुत अच्छी देखभाल कर रहे हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखिए कि ये पता करना बहुत ज़रूरी है कि आपको पानी कब देना है। किसान साथियों, मैं दिखाऊंगा कि 20 से 25 अक्टूबर को मैं इनमें हार्वेस्टिंग शुरू कर दूंगा। अब मुझे इसमें अधिक कुछ नहीं करना है, मैं केवल इसमें फिर एक नीम क्योर और सिलपोट का स्प्रे कराऊंगा, ताकि कहीं भी कोई, जैसे आजकल एक बीमारी आती है जिसमें कि अमरूद पर हल्की हल्की फफूंद बनने लगती है, जहाँ पर अधिक बारिश हुई है वहाँ पर अधिक आती है। इस प्रकार की बीमारी को रोकने के लिए ये बहुत ज़रूरी होता है। इस टाइम आपके फलों की सुरक्षा जो आपने बनाए हैं वो बहुत ज़रूरी है। ये तो हुई जो लोग केमिकल करते हैं। किसान साथियों, मैं अपने बाग में एक्सपेरिमेंट भी करता हूँ। अब मैं बताता हूँ जो लोग बायो करते हैं वो क्या करेंगे।
मैं आपको बता रहा हूं, चार बायो कंट्रोल एजेंट आते हैं। एक होता है सुडोमोनास, एक है वर्टिसिलियम लेकानी, एक है मेटारिजियम अनासपोली और एक है बवेरिया बशियाना। किसान साथियों, एक बार आप सुडोमोनास और वर्टिसिलियम लेकानी और इन दोनों को मिलाकर स्टिकर के साथ शाम के समय अपने बाग में स्प्रे करिए। लेकिन इनका जो असर है वो आपको तब अधिक मिलेगा अगर बीमारी आने से पहले आपने इसमें स्प्रे कर दिया। तो आपको अपने बाग में ये ध्यान रखना है कि उस समय ये बीमारी आ सकती है या अब ऐसे मौसम के कंडीशन बन रहे हैं कि ये बीमारी आएगी, उससे पहले करिए। तो ये बायो एजेंट जो है आपके पौधों पर, पत्तियों पर, फलों पर कॉलोनी बना लेते हैं और फिर उस बीमारी को संक्रमित कर देते हैं, यानी इन्फेक्टेड कर देते हैं और वो बीमारी नहीं आती। जैसे कि वर्टिसिलियम लेकानी आप देखेंगे पत्तों पर एक काला काला सा वो हो जाता है, जिसे एफिड बोलते हैं। ये हो जाता है, शुरू में वो भूरे रंग का होता है, जैसे ही वो मरता है तो इस प्रकार ये काला हो जाता है। वर्टिसिलियम लेकानी बहुत ही अधिक कारगर है। दूसरा स्प्रे बवेरिया बशियाना और मेटारिजियम अनासपोली का करिए। ये दोनों आपके जितने भी सकिंग पेस्ट है या मिली बग है, इस पर बहुत अधिक कारगर होते हैं। अपने बगीचे को साफ रखिए जैसे मैंने रखा हुआ है, ताकि यहाँ से मिली बग न चढ़ पाए। मेरे बाग में कोई भी मिली बग नहीं है। कल से मैं इसमें पानी दूंगा। आज मैं नीम क्योर और सिलपोट का एक स्प्रे कराऊंगा और कल से पानी दूंगा। प्रत्येक पाँच दिन बाद दो पानी दूंगा और आपको दिखाऊंगा अगले वीडियो में कि ये अमरूद कितने बड़े बड़े गए। अमरूद तैयार हैं, अब इनको केवल फूलना है। एक सप्ताह के बाद कल मैं स्प्रे करूंगा, नीम क्योर और सिलपोट का बताया। एक सप्ताह के बाद मैं स्प्रे करूंगा एन पी के जीरो जीरो पचास, पाँच ग्राम प्रति लीटर, और उसमें मिलाऊंगा थोड़ा बोरोन और एक स्प्रे मैं कर दूंगा। उसके दस दिन बाद फिर जीरो जीरो पचास का दूसरा स्प्रे करूंगा और पानी देता रहूंगा। प्रत्येक पाँच छः दिन में जैसे ही हल्की सी चलने लायक होगा फिर पानी दूंगा। अमरूद फूलना शुरू हो जाएंगे और जल्दी ही आपको मिलेंगे मीठे मीठे अमरूद खाने के लिए। किसान साथियों, ये थी मेरी छठी प्रस्तुति सर्दियों के अमरूद पर, जो मैंने कटिंग से लेकर अब तक दिखाए हैं। कुछ लोग मुझे कमेंट करते हैं आप केमिकल करते हैं, ये आपकी इच्छा है। आपको फसल लेनी है, बचत करनी है या घर के अमरूद खाने, ये आप पर निर्भर करता है। जो आपकी इच्छा है आप करिए, मैंने दोनों तरीके बता दिए हैं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।